मैं भी शेक्त्र पार्टी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल, स्पस्यूंच को मैं बता है अब दोस्तों हम ट्रांजिशन इंडिया में घुश चुके हैं अब हम मैं यहां पे आपको एक मेडिवल इंडिया के लेक्टर का ओवर厲害 दयें पेसिकली दोस्तों यह быв थो छोगा एक इंडेक्स टैप की होगा इंडेक्स टैप का होगा कि जैसे बुक का इंडेक्स होताओ कि हम आगे क्या क्या पढ़ेंगे तो मैं आपको एक ओवर्यू देता हूं कि जो अब हमारा मेडिवल इंडिया का कम्प्लीट कोर्स आएगा वो कैसा होगा तो शुरुवात दोस्तों जो होगी वो राजपूत किंडम से होगी राजपूत किंडम बेसिकली आप देखोगे कि यहां 1000 से लेके 1200 सी तक है कौमने रतक दोस्तों इस कंडिशन में आप देखोगे कि कैसे अरब का आकरमण इंडिया में हुआ अरब का आकरमण होने के साथ साथ आप देखोगी कि राजा दहीर का जो राज था सिंद वाले रीजन पर वहां पर फिर अर्भियों ने कैसे कैप आप दिल्ली सल्तनत जो पांच सल्तनत बनी थी के स्लेफ डाइनिस्टी ममलुक डाइनिस्टी भी जिसको कहा जाता है खिलजी वन्स सायद वन्स लोधी वन्स तो यह में लेकर आओंगा फिर उसके बाद आपको जो है प्रोविंशल किंडम्स के बारे में बताओंगा वीज का ऐस्ता का इंडिया मैं आ गया था मतलब वैशनिजम अजयविजम इतना हाभी हो गै कि मतलब और सेंत काइनियार में आ गया जैसे महमदन पishing चिष्टी का भी कंसेप्ट सो मुस्लिम्स में कुछ जादा ही उभर रहा था तो आप ये सारी चीजे देखो गया और साथ में इसके नीचे लिखा इंडोस्लामी कल्चर इंडोस्लामी कल्चर में आप देखोगे कि जैसे मैंने आपको कई बार का है कि हिस्ट्री इस दा मदर अल सब्जेक्ट तो जैसा कि आज आप अपने घर के बाहर नेम प्लेट लगाते हो ना कि फला फला सिंग फला ये फला वो तो उसी टाइप का ये इंडोस्लामी कल्चर का ये कंसेप्ट है कि जैसे आप अपने घर के बार एक मार्बल टाइप्स के प्लेट्स पे उसको बका 1707 मुगल्स का लेक्चर बेसिकली दोस्तों दो पार्ट में डिवाइट करूँगा एक मुगल्स और दूसरा लेटर मुगल्स में मैं जो है बाबस से लेके औरन जेप तक की काहनिया आपको बताऊंगा और जेप की कहानी और जेप के डेथ के बाद आप देखोगे कि लेटर म कि जैसे जैसे किंग्स वीक होते जाते मैंने आपको बताया ना कि माराठाओं का सरूचा होता जाएगा फिर उसके बाद आप देखोगे कि पॉलिटिकल फ्रेग्मेंटेशन होता जाएगा पॉलिटिकल फ्रेग्मेंटेशन का कुछ कारण ये भी था कि औरन जेप की इस वज़े से कुछ पॉलिटिकल फ्रेग्मेंटेशन भी होते हैं उसके बाद आप देखोगे कि कैसे कैसे राजा अपने आपको जो है ऑ्टोनॉमस डिक्लेयर कर देते कि महादब वो किसी के आधीन में काम नहीं करेंगे उनका अलग सामराज होगा जैसे कि आपने हैदरा उसके बाद आप देखोगे कि modernization in the sense मतलब कह सकते हो कि trade बगेरा में भी काफी जादा हम modernize होने लगेंगे उसके बाद आप देखोगे कि Europeans की entry होगी Europeans के entry के बाद आप देखोगे कि British conquest of India मतलब कि प्लासी के युद्ध के बाद आप देखोगे कि कैसे बंगाल भिहार और उरिसा की दिवानी मिलेगी उरिसा की दिवानी मिलने के बाद आप फिर देखोगे कि 1857 का विद्रो होगा 1857 के विद्रो के बाद पूरा East India Company का जो है capture हो जाएगा तो दोस्तों ये एक lecture का overview था आने वाले lecture का तो अब basically अब जो हमारा lecture आएगा वो राजपूत्स पे आएगा दोस्तों तो अगर आपको ये मेरी कई बाते पसंद आ रही हो और अच्छा लग रहा हो तो मेरे की ये lecture से अगर आपको एक परसेंट भी फाइदा हो रहा हो दोस्तों तो मैं आपसे कोई फीस तो नहीं ले रहा हूं तो मेरी इन lecture को आप शेयर करेगा लाइक करेगा गमेंट करेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा तो नमस्कार दोस्तों